द्वारा डॉलर की मांग बढ़ने से अमेरिकी मुद्रा में आगे भी तेज़ी बनी रह सकती है। रुपए के अलावा अन्य एशियाई मुद्राओं में भी डॉलर की तुलना में गिरावट दर्ज की गई है। शाम को रुपया डॉलर के मुकाबले छप्पन रुपए सत्रह पैसे पर बंद हुआ। आईपीएल स्पॉट फिक्सिंग प्रकरण को लेकर विवादों में घिरे बीसीसीआई अध्यक्ष एन श्रीनिवासन की मुश्किलें आज उस समय और बढ़ गईं जब बीसीसीआई उपाध्यक्ष और आईपीएल कमिश्नर राजीव शुक्ला ने आईपीएल उपाध्यक्ष अरुण जेटली से मुलाकात के बाद कहा कि श्रीनिवासन को मामले की जाँच पूरी होने तक उस प्रक्रिया से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। शुक्ला ने कहा कि जेटली के साथ सारे मुद्दों पर बात हुई है और मामले की जाँच के लिए गठित आयोग में बीसीसीआई का सिर्फ़ एक सदस्य है।